नमस्कार दोस्तों जानो और सीखो के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त मोहित और ये वीडियो है Q&A सेशन एक नया सीरीज मैं आज से स्टार्ट करूँ जिसमें मैं यूजर कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेशन पूछ रहे हैं उनको में अल्मोंस 13,500 सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर लिए आपके इतने मेसेज़ेस मिले इतने लोगों से मैं कनेक्ट हुआ और इतने लोगों से क्वेशन अंसर पूछे और बताया उनके बाते शेयर के और उनको ट्रेडिंग पर राय दी हमारे सारे पुराने वीडियो को भी द इसका लिंक दे हुआ है डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया है आप टेलिग्राम इंस्टॉल कीजिए और उसको वहां से जॉइन कीजिए और साथ ही एक नया आपके लिए मैंने जानोरसीखो.com का वेबसाइट भी लाँच करती है तो अगर आपको पूरा लाइन से सीरियल से यह एक वेबसाइट्व में चेकाउट करता है इसमें मैं काफी चीज़े लाते रहुँंगा इसमें कए नही नही इस्ट्रेटिजी और कह टूल भी लाता रहुँंगा जो ट्रेडिंग में आपको काम में आईगी चले हम पहला कुशन लेता है पहला कुशन है में इंडिकेटर आज कर लोग बताते हैं कि यह best इंडिकेटर यया यह best इंडिकेटर यह यूट्यूब भड़ा वीडियो से कि यह एक रियल टाइम में मार्केट क्रेश ही नहीं है उसके लीड़ आफ़ नीए अगया गया है तो ऐसे इंडिकेटर से दूर है अगर कोई आपको बता रहा है इसको यूज करने के लिए तो उनको ट्रेडिंग का आइडिया नहीं है वो कहीं से बुकिश नौलेज उठा के आप से शेयर कर रहे हैं अपके वल टाइम टेस्टर इंडिकेटर को यूज कीजिए स्टो से यह हैं और इस दौरान कई इंडिकेटर साइक इंडिकेटर गए लेकिन इनको आज भी लोग यूज कर सकते हैं तो आप बस इन ही पर फोकेस कीजिए मैंने आपको बता दिया है रसा स्टोकेस्टिक्स यह में ऐसे में और उसके साथ मेसेड़ी इसके अलावा आपको साथ कर लिया ठीक है अब वह आपने या तो इंट्रेटरिमें शॉक्ट किया होगा या तो आपने अपनी फोजीश अपने पोजीशन बेची होगी अगर आपने अपनी सुचन बेची है जो आपके पास डिलिग्री बेस है incentiv यह परता अपनी बीज़ है या अगर आफने इं पर तीन बच के दस मिनिट पर जो भी आपका ब्रोकर का कॉट आफ टाइम पर उस पे वह आपका पूजिशन को स्कॉयर आफ कर देगा अगर वो लोवर सर्किट पी है इसका मतलब कि आप उस पॉइंट पे कोई भी बायर नहीं है मतलब कोई भी बायर नहीं है बस वहाँ सेलर है तो अगर आपने शॉट किया इसका मतलब कि आपको एंड में उसको खतम करने के लिए आपको बाई करना है तो आपको किसी से भी बाई कर लेंगे और आपको कोई दिक्कत नहीं होगा दिक्कत नहीं आता बाती है जब आपको इस टॉक को शॉट करते हैं और वो अपर सर्कुट पर चला जाता है क्योंकि आपने शॉट के आपको वापस बाई करना है लेकिन अपर सर्कुट पर कोई सेलर्स नहीं होते है उसकेस में इसको शॉट डिलिवरी माना जाता है और श circuit पर जाने का वेट ना कि जी इंट्रडे में उसके पहले ही square आफ कर जे इसी लिए stop loss होता है तो next 3 questions जो काफे related हैं उसलिए मैंने इनको एक साथ लिया है तो पहला question है sir day trading में support and resistance कैसे लगाते हैं और कितने दिनों का चार्ट और मिनट होता है रिंकु जी ने पूछा है मुसे question और हार्दु जी पूछते हैं कि मैंने आपका telegram channel join किया in your channel you select 3 to 5 stocks from more than 1500 stocks and find support and resistance of them then you find buy value of particular stock how all these things you do in this live market mainly how to select 3 to 5 stocks among this huge list of stocks और एक और question है कि मैं I know from whenever you are playing for intraday what is your time interval in chart to pick a stock for trading तो दोस्तों ये काफी question आपस में मिलते जूलते हैं तो सबसे पहला तो मैं एक बाल clarity कराना चाहूंगा मैं 1500 stocks को नहीं देखता हूँ मैं अपने watch list वाले stocks को देखता हूँ अब मेरे stocks जो watch list में वो कहां से आते हैं पहले तो वो stocks होते हैं जो FNO में 180 stocks है वो मेरे constant watch list में और उनको मैं हर end of the day में study करता हूँ उसके end of the day में क्या chart pattern daily chart पे वो क्या candle बनाया उसको एक watch करते हैं अगर कोई ऐसा candle होता है जैसे bearish engulfing है, bullish engulfing है या doji बना रहा है तो वहाँ से एक high possibility होती है और कल में ये candle बनेगा तो एक confirmation आ जाएगा तो ये होता है end of the analysis जो मैं करता हूँ सारे FNO stocks पे और उसको figure out करता हूँ एक बर वो end of the analysis होगी तो 180 stocks का almost मुझे idea है जो FNO के stocks है कि वो कहा किस-kis level उनके लिए important है दूसरी बात कि कितने दिनों का chart और कितने दिनों का minute support or resistance में होता है तो दोस्तों अब support or resistance पे काफी confusion हो रहा है लोग हो इसके लिए मैं आपको कुछ clear करता हूँ उसको मैं हम example की थूँ देखेंगे ठीक है तो जब भी हम intraday पे आते हैं Intraday में support or resistance क्या होता है Intraday में जो सबसे पहला support or resistance बीन to have pivot points Assuming कि हम कुछना और देख रहा हूँ केवल पिछले दो दिन का data देख रहा हूँ तो वह होता है support or resistance level जिसको हम pivot point कहता है अब ये pivot point क्या होता है ये pivot point का भी origin support or resistance से ही होता है कैसे होता है Pivot Point calculate करने के लिए हमें पिछले दिन का High और Low Price और Close Price देना है अब पिछले दिन का High Price क्या है? पिछले दिन का High Price उसका Resistence है उस दिन का क्योंकि उसके उपर वो नहीं जा बाया और जो उसका Low Price है वो उस आप अपने चार्ट को बढ़ाते जाएंगे, आप weekly basis पर दिखेंगे कि कौन सा इसका supporter resistance था, आप monthly पर फिर जाएंगे, और फिर आप yearly पर जाएंगे, और जैसे जैसे आपको multiple time frame में charts पर same supporter resistance मिलते जाएंगे, मतलब कि अगर कोई point उसका weekly भी resistance बन गया है, और उसका monthly भी था, कोई cable select करें और उनको ही watch करते रहें, तो आपको daily कोई न कोई ऐसे stocks मिल जाएंगे, जो अपने support और resistance से या तो bounce करेंगे, आप उसको break करेंगे, और यहाँ पर सबसे बड़ा आपका फाइदा क्या है, कि अगर आपके पास fix set of 180 stocks F&O के हैं, वहाँ पर आपका अभी support और resistance प लगाना रहता है, और maximum reward के हम expectation कर सकते हैं, और ऐसा ही resistance पर हमें minimum stop loss लगाते हैं, maximum reversal का chance और उसके, जो reverse होगा, उससे जो हमें फायदा होगा, उसको हम कर सकते हैं, चलिए इसको example के दूरू देखते हैं, यह है data steel का आज का stock, तो आप data steel का आज का stock देखेंगे, वह एक high नया high मारा था, 571 के round, फिर वहाँ से गरते गरते 548 के round, आज यह close हुआ है, तो अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कि, अब इसके लिए आप क्या time frame देखेंगे, इसको मैंने daily chart पे खोला है, मैंने यहाँ पर trend lines plot किये, जो इसके, अब यह stock पूरा एक uptrend में है, अब इसक इसका जो immediate support है, तो since उसने high बनाया है, उसके बाद से वो नीचे इस point पे आप देख सकते हैं, कि यहाँ पे हो थोड़े दे stay किया था, यहाँ से उपर नहीं चापा रहा था, फिर उसने धीरे धीरे यहाँ तक आया, तो यह इसका एक, क्योंकि यह 52 week नया high था यह भी तो इ यहाँ से एक high probability बन जाती है, कि यह bounce back करेगा, अब यह bounce back नहीं भी कर सकता है, तो मैं कल पता चलेगा, और यह नीचे भी जा सकता है, दोनों direction में जा सकता है, लेकिन यहाँ पे हम, since यह stock long term, trend में है, और यह पहले भी इस trend line के बीच में bounce back किया, और यह एक longer term weekly chart पे एक resistance पे अपने, तो यहाँ पे एक best trade बनता है, कि आप यहाँ पे एक छोटा सा stop loss, यहाँ से 2 रुपे नीचे का stop loss लगा के, यहाँ से long कर दीजे, इस से क्या फायदा होगा, आपका risk बहुत छोटा होगी हो, कि अगर इसको support को तोड़ेगा, तो फिर अगली नीचे support यहाँ के around, य यहाँ तक का return का एक आपको मिल ला है trade का probability, तो यह होता है दोस्तों की intraday में जो भी हो, जब भी आप करेंगे, पहले आपको end of the day analysis one day select करके करना है, कि वो last candle जो आज का बना है, वो कैसा बना है, आज भी अरिश बना है, लेकिन कल एक भी green candle यहाँ से confirmation आएगा, तो यह stock व candle pattern से हम कुछ decide नहीं करते हैं actually, हम maximum decide करते हैं कि उस दिन का जो pivot points है, उसके उपर नीचे जा रहा है कि नहीं, और हम इस चीज़ से decide करते हैं कि अपने weekly, monthly और yearly जो भी उसके strong resistance है, उनके आसपास है, उनको तोड़ है, उनके उपर जा रहा है कि नहीं, इस से हम अपने trade की high probability बना सकते हैं, दोस्तो हर दिन किसी अप, अब आप देखे कि इसी stock में इस दिन आपको कोई trade नहीं मिलेगा, क्योंकि बीच में जा रहा है, इसने bullish candle बनाया, लेकिन अगर आपने यहाँ पर trade लिया तो उसको continue कर सकते हैं, यहाँ पर trade लिया तो आप उसको continue कर सकते हैं, तो इसलिए दोस्तो हमेशा 180-190 stocks अपने watchlist में रखिए, especially futures and options के, और उसमें आपसे आपको काफी ऐसे stocks मिलेंगे, जो किसी ना किसी important levels को रोज test करते हैं, तो आज का वीडियो दोस्तो इतना ही, I hope आपको काफी clarity में दियोगी, time frames के ओपर, कैसे analyze करते हैं, कितना important होता support resistance, आप आपके लिए काफी एडियोग पर काफी लोग काफी जी suggest करेंगे, कई indicators कि ये use किजे, वो use किजे, strategy को use किजे, iconize किजे, आप जितना ज्यादा indicators लेंगे, उतना आप confused होंगे, आप limited रहिए time tested indicators को, time tested strategies को use किजे, range breakout strategies use किजे, उन सब को अच्छे से use किजे, और आप एक highly favorable ज section में डाल सकते हैं, next video में उन सारे questions को लूँगा और उनको answer करूँगा, तब तक के लिए मिलते हैं next video में, जय हैं, जय भारत